आप देख रहे हैं अमेज लाओ जेल में रसा कसी गोरकुष जन्पत कारागार में तैनात अधिकारियों और कर्मजारियों के लिए हमेशा ही रसा कसी का माहौल बना रहता है कभी दुर्दान्त अपराधियों का आगमन तो कभी उनसे अन्य कैदियों की सुरक्षा तो कभी कुछ अपराधियों का दूसरी जेलों में अस्थान अंत्रण ऐसी तमाम व्यवस्थाय ततकाल जेल अधिकारियों को शाशन के निर्देश पर करनी पड़ती है ऐसे में कई बार जेल के आला अधिकारियों का औचक निर्देश भी हो जाता है इसके लिए भी जेल अधिकारियों को तैयार रहना पड़ता है और अब तो जेल के भीतर कैदियों के स्वास्थ के दृस्टिगत कई खेलों का भी आयोजन किया रहा है अभी कुछ ही दिन पहले राश्ट्री अस्तरपर जेल के भीतर बंद कैदियों के बीच आनलाइन शत्रंज प्रतियोगिता का आयोजन हुआ जिसमें गोरखपुर के चार कैदियों ने भाग लिया और उन्होंने अपना कौशल भी दिखाया लेकिन अब रस्ताकसी का खेल भी शुरू हुआ है ध्यान रहे गी अधिकारियों और कैदियों के बीच में नहीं सिर्फ कैदियों के बीच जो बड़ा ही रोमांचक और मनुरंजक रहा कुछ चुनिन्दा कैदि खेलारियों को एकठा कर दो टीमे बनाई गई और उनके बीच रस्ताकसी का आयोजन हुआ अची पूर वान्चल का एक मात्र उत्कृष्ट सुपर स्पैस्यालिटी संस्थान अचाएं श्री राम जानकी नेत्राले जुबली रोड गोरकपूर रेटिना सर्जरी समल भाई और लेंस प्रत्यारोपन फेको सर्जरी नेत्र से संबंदि सभी रोगों के समुचित इलाज के लिए एक मात प्रतिस्ठान सी राम जानकी नेत्राले एडी चौक जुबली रोड गोरकोर ओचक निरिक्षन में आये जनपत नियाय धीस्त, तेजप्रताप तिवारी, जिलादिकारी कृष्णा करुनेश और स्सपी, गोरो ग्रोवर ने इन सभी खिलाडियों का होसला बढ़ाते हुए इने प्रशश्ति पत्र भी दिया ध्यान रहे, यह सभी कवायर जेल के माहौल को शान्त सौम में और मनुरंजक बनाने के लिए प्रदेश सरकार के निर्देश पर किया जा रहा है देखते रहिए अमेजनाव आप देख रहे हैं अमेजनाव